परिजय मोहन और उसके पिताजी बालकोनी में खड़े हैं वे प्राताकाल की ताजी हवा का आनंद ले रहे हैं मोहन सड़क की ओर उस्सापूर्वक कुछ देख रहा है पिताजी बिजली के खंबों पर वा स्लेटी रंग का बॉक्स जैसा क्या रखा हुआ है? बेटा वह एक ट्रांसफार्मर है ठीक है पिताजी और इसका उप्योग क्यों किया जाता है? किर्पया मुझे बताएं बेटा इसका उप्योग विद्यूत की वोल्टता कम करने के लिए किया जाता है उर्जा केंदरों पर उत्पादित की जाने वाली विद्युत की वोल्टिता कई हजार होती है ट्रांसफार्मर इस वोल्टिता को घरों के लिए 220 वोल्ट तक तथा उद्योगों के लिए 440 वोल्ट तक कम कर देता है ठीक है पिताजी और मैं इस बारे में और भी अधिक जानना चाहता हूँ ट्रांसफार्मरों के बारे में और अधिक जानने के लिए तुम्हें प्रत्यवर्ती धारा के बारे में समझना होगा तो चलो बच्चो, आज हम प्रत्यवर्ती धारा के विशे में अध्यन करेंगे उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्निकरने में सक्षम हो जाएंगे श्रणी बद्ध LCR परिपत का विशलेशन करना प्रतिबाधा तिर्भुज को निरूपित करना LCR परिपत में अनुनात की व्याख्या करना LCR परिपत में अनुनात की तीक्ष्णाता का वड़न करना शक्ती गुडांक की गड़ना करना LC दोलनों का वड़न करना ट्रांसफार्मरों को परिभाशित करना ट्रांसफार्मरों के प्रकारों को समझना ट्रांस्फार्मरों में उर्जाक्षय का विवेचन करना. श्रणी बद्ध LCR परिपत एक परिपत पर विचार करें, जिसमें प्रतिरोध R का एक प्रतिरोधक, प्रेरक कत्व, L का एक प्रेरक, और संधारिता, C का एक संधारित्र, एक AC स्रोध पर श्रणी क्रम में संगोजित हैं. माना की स्रोध वोल्ट ता Vm sin ω T के बराबर है. लूप पर किर्खौफ का नियम प्रेयुक्त करने पर हम प्राप्त करते हैं कि V बराबर Vr प्लस Vl प्लस Vc. उर्द्व अक्षपर की सिक्षण में Vr का प्रक्षेप Vr के बराबर होता है, जिसका अधिकतमान Im और R का गुणनफल होता है. धारा फेजर I से पाई बटे दो आगे फेजर Vl प्रेयरक पर वल्ट दा प्रदशित करता है. किसी क्षण में उर्द्व अक्षपर इसका प्रक्षेप Vl होता है, जिसका अधिकतमान Im और XL का गुणनफल होता है. धारा फेजर I से पाई बटे दो पीछे फेजर Vc संधा रित्र पर वल्ट दा प्रदशित करता है. किसी क्षण में उर्द्व अक्षपर इसका प्रक्षेप Vc होता है, जिसका अधिकतमान Im और Xc का गुणनफल होता है. अब हम वल्ट दा फेजरों Vr, Vl और Vc को सदिशिये रूप से जोड़ते हुए फेजर V प्राप्त करते हैं, जो परिपत पर नेट वल्ट दा दर्शाता है. V अधिकतम बराबर वर्क मूल Vr अधिकतम वर्ग प्लस Vc अधिकतम माइनस Vl अधिकतम वर्ग समकोन तिर्भोज नेट वोल्ट दा तथा कला कोन के अधिकतम मान का समिकरण प्रदान करता है. 10,5 बराबर Vc अधिकतम माइनस Vl अधिकतम बटे Vr अधिकतम ओन का नियम प्रयोग करने पर हम पाते हैं कि Vm बराबर Im गुणे वर्क मूल R वर्ग प्लस Xc माइनस XL वर्ग. हम परिपत की प्रतिबाधा वर्ग मूल R वर्ग प्लस Xc माइनस XL वर्ग के रूप में प्राप्द करते हैं. अब उप्रोग्त समिकरण निम्न रूप लेता है Vm बराबर Im और Z का गुणन फल. हम इस समिकरण को निम्न रूप में भी लिख सकते हैं. Im बराबर Vm पटे Z या Irms बराबर Vrms पटे Z. श्रणी पथ LCR परिपत का फेजर चित्र हल परिपत के सभी बिंदों पर तातक्षणिक धारा का मान समान रहता है. आई बराबर Im साइन ओमेगा T प्लस फाई जहां फाई सरोध पर वोल्टता तथा परिपत में धारा के बीच कला अंतर है. तीनों घटकों पर तातक्षणिक वोल्टता के तातक्षणिक धारा से निम्न कला संबंद होंगे. प्रतिरोधक VR पर तातक्षणिक वोल्टता तातक्षणिक धारा आई के साथ कला में है. प्रति बाधा तिर्भुज का उप्योग प्रति बाधा की करना करने के लिए किया जा सकता है जब प्रति रोध प्रेर कत्व तथा संधारिता सभी परिपत में उपस्तित हों और प्रेरक प्रतिखात तथा धारिता प्रतिखात के बीच का अंदर कुल प्रतिखात हो विकन रूप में प्रति बाधा जट के साथ समकोन प्राप्त होता है राशी XL-XC परिपत का प्रतिखात कहलाती है जिसे X से निर्दिष्ट किया जाता है 10-5 पराबर XC-XL बटे R LCR परिपत में अनुनाद अनुनाद ऐसे निकायों में घटित होता है जिनमें किसी विशिष्ट आवरिती से दोलन करने की प्रतिखाती होती है जब इस प्राकृतिक आवरिती के एकदम पराबर आवरिती वाला एक आवधिक वाहे पल इस निकाय पर लगाया जाता है अनुनात में वाहे आफदिक पलद्वारा निकाय को दी जाने वाली उर्जा अधिक्तम संभव धरपर होने पर निकाय में विशाल आयाम वाली दोलंगती होती है आवरित्ती ओमेगा नौट जिस पर धारा आयाम अधिक्तम हो जाता है परिपत की अनुनाद आवरित्ती कहलाती है ओमेगा नौट बराबर एक बटे वर्कमूल एलसी होता है अनुनाद में धारा दोलनों का आयाम पूरी तरह से प्रतिरोध आर द्वारा निर्धारित किया जाता है I-M अधिकत्म बराबर V-M बटे R होता है LCR परिपत में अनुनाद में तादिक्षणिक धारा I तथा वोल्टिता V कला में होते हैं LCR परिपत में अनुनाद की तीक्ष्णता वैद्दुतिक अनुनाद पर प्रतिरोध का प्रभाव अनुनाद वक्र की तीक्ष्णता को चीन करता है प्रतिरोध जितना ही छोटा होगा अनुनाद वक्र उतना ही तीक्ष्ण होगा परिपत का गुणवत्ता गुणांक Q, ओमेगा नौट L बटे आर होता है या एक बटे ओमेगा नौट C आर गुणवत्ता गुणांक का उप्योग अनुनाद शिक्रों की तीक्षनता को वर्नित करने के लिए किया जाता है यदि आर छोटा या एल बड़ा है तो ये इंगित करता है कि अनुनाद अधिक तीक्षन है तथा परिपत अधिक चाहनात्मक है उधारण आए लसी आर परिपत में अनुनाद का एक उधारण देखें लसी आर परिपत की श्रिणी की अनुनाद अवरिती और क्यू गुणांक ग्याद करें जहां ल पराबर तीन हैंरी, सी पराबर सताइस, माइक्रो फेराड तथा आर पराबर साथ दशमलाव चार ओम है परिपत की पून चोड़ाई अधिक्तम आधे तक कम करते हुए इसकी दीक्षनता गुणांक दो तक बढ़ाना अपेक्षित है आईए इसका हल देखें दिये गए मान हैं एल पराबर तीन हैंरी सी पराबर सताइस कुणें दस की घाद माइनस छे फेराड आर पराबर साथ दशमलाव चार ओम हम जानते हैं कि अनुनाद अवरित्ती एक बटे वर्कमोल एलसी होती है अब मानु को रखते हुए हम अनुनाद अवरित्ती एक सो ग्यारा रेडियन प्रती सेकंड पराब्त करते हैं क्यों गुणांक बडाबर ओमेगा आर एल बटे आर है अब मानु को रखते हुए हम क्यों गुणांक पैंतालीस पराब्त करते हैं च्यूंकि Q आर के विर्थ क्रमानु पाती है, इसलिए Q को दोगुना करने के लिए आर को आधा होना जाहिए. शक्ती गुडांक परिपत में विसरेत तातक्षनिक शक्ती है, P बराबर VI. एक पूर्ण चक्र पर शक्ती का समय माध्य, V-RMS कुणे, I-RMS कुणे, कौस फाई. हम निशकर्ष निकाल सकते हैं कि परिपत में आपूर्टी की गई और सच्छक्ती ना केवल वोल्टता तदा धारा पर निर्भर होती है, बलकि उनके बीच के एक अलाकून फाई की कोजिया पर भी निर्भर होती है. कौस फाई को परिपत का शक्ती गुड़ांग भी कहा जाता है. प्रती बाधा आरेक से हम शक्ती गुड़ांग को निम्नुवत परिभाशित कर सकते हैं. कौस फाई बराबर आर बटे जड़ जो आर बटे वर्ग मूल आर वर्ग प्लस एकस एल माइनस एकसी वर्ग के बराबर है. अब हम एक पून चक्र पर शक्ती का मात्थे समय आगणित करने के लिए उप्रोक्त दोनों समय करनों का उप्योग करते हैं. पी बार बराबर आई आरेमेस वर्ग तथा आर का गुड़न फल. विभिन परिपतों में शक्ती गुड़ांख. प्राकरण एक. प्रतिरोध की ये परिपत. यदि परिपत में केवल प्रतिरोधक है तो फाई बराबर चुननें. कौस फाई कमान बराबर एक. इसमें अधिक्तम शक्ती 6 होती है. पी बार बराबर वी आरेमेस और आई आरेमेस का गुड़न फल. प्राकरण दो. शुद्ध प्रेरिकिये या धारितिये परिपत. यदि परिपत में केवल प्रेरकिया संधारित्र है तो फाई बराबर माइनस पाई बड़े दो या पाई बड़े दो. कौस फाई कमान बराबर 6 इसमें शक्ती 6 नहीं हो दी. पी बार बराबर 6 प्राकरण 3. LCR श्रणी करम परिपत. यदि परिपत में प्रेरकिया संधारित्र तथा प्रतिरोधक हैं तो कौस फाई कमान 6 और 1 के बीच रहता है. ऐसे परिपत में सदेव शक्ती ख्षय होता है. प्राकरण 4. LCR परिपत में अनुनाद में शक्ती ख्षय. शक्ती केवल प्रतिरोधक में ख्षयत होती है. LCR परिपत में प्रेरकिया संधारित्र पर उश्मा के रूप में शक्ती ख्षयत नहीं होती. L.C. दोलन U.B. चुनने होती है. प्रेरकिया क्षयत्र में इस्थानांत रित करती जाती है. इस चरण में प्रेरकिया में धारा कमान अधिक्तम हो जाता है. अब प्रेरकिया से उच्जा का प्रवहा वापस संधारित्र की ओर बहने लगता है. क्योंकि विद्ध क्षयत्र पुना बन जाता है. प्रेरकिया संधारित्र की ओर समस्त उर्जा का इस्थानांत रन होता है. ये परिस्थिती, आरंबिक परिस्थिती के समान होती है. सिवाई इसके की संधारित्र विप्रीत आवेशित होता है. संधारित्र पुना निरावेशित होना शुरू हो जाता है धारा अब दक्षण वर्ति दिशा में प्रवाहित होती है संधारित्र में संचित समस्त उर्जा प्रेरक के चुम्ब की एक्षेत्र पर इस्थानांत्रेत करती जाती है उर्जा अब प्रेरक से वापस संधारित्र की ओर प्रवाहित होने लगती है उर्जा का निरंतर आवागमन संधारित्र के विद्धिक्षेत्र तथा प्रेरक के चुम्मिकीक्षेत्र के बीच होता रहता है यह प्रक्रिया वी की निश्चित आवरिती पर जारी रहती है तक जारी रहेंगे ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर ऐसी युक्ति होती है जो एसी वोल्टता वा धारा का आयाम घटाने या बढ़ाने के लिए उपियोग की जाती है ट्रांसफार्मर में कोमल लहफ क्रोड होती है जिस पर तारों की दो कुंडलियां लिप्टी होती है एक प्रातमी कुंडली कहलाती है जिस पर एनपी लपेटे होते है और दूसरी दुद्यक कुंडली कहलाती है जिस पर एनस लपेटे होते है प्राथमिक कुंडली AC-EMF स्रोज से जुड़ी होती है दूतिय कुंडली ट्रांसफर्मर का आउटपुट प्रदान करती है कोमल लोह क्रोट का उप्योग जुमिकिये फ्लक्स बढ़ाने तथा एक माथ्यम उपलब्द कराने के लिए किया जाता है जिसमें एक कुंडली के माथ्यम से लगभग समस्त फ्लक्स अन्य में चला जाता है प्राथमिक और दूतिय कुंडलीयों के माथ्यम से फ्लक्स परिवर्तित भी होता रहता है और इसलिए दूनों कुंडलीयों में एक EMF प्रेरित होता है ट्रांसफार्मर की क्रियाविधी जब प्राथमिक कुंडली के सिरों के बीच प्रत्यवर्ति वोल्डता लगाई जाती है तो प्रत्यवर्ति धारा इसमें लोह क्रोड में एक परिवर्तन शील चुम्पी एक शेत्र उत्पन्न करती है जो कि चुम्ब की एक शेत्र परिवर्तन शील होता है इसलिए प्राथमिक और दूतियक कुंडलियों के माध्यम से फिलक्स परिवर्तित भी होता रहता है और इसलिए दोनों कुंडलियों में एक EMF प्रेहरित होता है माना की फाई दोनों कुंडलियों के प्रतियक लपेटे के माध्यम से चुम किये फ्लक्स है पारस परिक प्रेरण के कारण दूदियक में EMF प्रेरित होता है ES पराबर माइनस NSD फाई बटे डी टी प्रादमे कुंडली में स्वाप प्रेरण से EMF प्रेरित होता है EB बराबर माइनस NPD फाई बटे डी टी अब दोनों समीकरणों को विभाजित करने पर हम पाते हैं कि ES बटे EB बराबर NS बटे NP ये समीकरण ट्रांसफार्मर समीकरण कहलाता है इसे टर्मिनल वोल्टता के रूप में निम्नवत लिखा जा सकता है VS बटे VB बराबर NS बटे NP अनुपाद NS बटे NP ट्रांसफार्मर के लपेटों का अनुपाद कहलाता है ट्रांसफार्मरों के प्रकार ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं उच्चाई ट्रांसफार्मर जब दूइत्यक वोल्टिता प्रात्मिक वोल्टिता से उच्चतर होती है तो ऐसा ट्रांसफार्मर उच्चाई ट्रांसफार्मर कहलाता है अब च्चाई ट्रांसफार्मर जब दूद्यक वोल्टिता प्रात्मिक वोल्टिता से निम्नतर होती है तो ऐसा ट्रांसफार्मर अपचाईद ट्रांसफार्मर कहलाता है वोल्टिता को उच्चाईद करने वाला ट्रांसफार्मर साथी साथ धारा को अपचाईद भी करता है जबकि वोल्टिता को अपचाइद करने वाला ट्रांसफार्मर साथ ही साथ धारा को उचाइद भी करता है IS पटे IP बराबर VP पटे VS बराबर NP पटे NS ट्रांसफार्मर के अनुप्रयोग तारों के माध्यम से विद्ध उर्जा का लंबी दूरियों तक संप्रेशन करने से पहले वल्टिता बढ़ाने के लिए इसका उप्योग किया जाता है ये विद्ध आपूर्ती उद्ध्योग के आधार हैं जिनके कारण मांक शेत्रों से सुदूर इस्थिच शेत्रों में विद्ध उत्पादन संभाव हो पाता है निमने वल्टिता परिपतों वाले विद्ध उत्पादों के अनुसार उप्युक्त इस्तर तक आपूर्ती वल्टिता को कम करने के लिए इन में ट्रांसफार्मरों का काफी उप्योग किया जाता है आवर्दकों के इस तरह युक्मित करने के लिए और माइक्रोफोन वा रिकॉर्ड प्लेट जैसी युक्तियों को आवर्दकों के इन्पुट से मिलान कराने के लिए सिंगनल तथा आउडियो ट्रांसफार्मरों का उप्योग किया जाता है आउडियो ट्रांसफार्मरों के कारण ही टेलिफून परिपतों में तारों के एकलियुक्म में दो तरफा संप्रेशन कराना संभा होता है ट्रांसफार्मरों में ऊर्जा क्षय निम्न अनुसार है फलक्सक्षरन उर्जा का क्षय होता है जब प्रात्मिक द्वारा उत्पन समस्थ फलक्स दूइतिय से नहीं कुजरता प्रात्मिक और दूइतिय कुंडलीयों को एक दूसरे के उपर लपेट कर इस हानी को कम किया जा सकता है कुंडलनों का ततिरोध कुंडलनों में उत्पन होने वाली उश्मा की कारण उड़ जाक्षय होता है मोटे तारों का इस्तिमाल करके इस हानी को कम किया जा सकता है भवर धाराएं लहो क्रोड में भवर धाराओं के कारण उश्मा के रूप में उड़ जाक्षय होता है स्तरित क्रोट का उपयोग करके इस हानी को कम किया जा सकता है शेह थिल्ले लोह क्रोट के चुमबकन वा विजुमबकन के चक्रूं के दोरान उत्पन उश्मा के रूप में उर्जा काक्षा होता है कम शेथिल ले पाश वाली क्रोड समक्री का उप्योग करके इस हानी को कम किया जा सकता है कुमल लौ क्रोड का उप्योग शेथिल ले हानी और फलक्सिक शरन को कम करता है क्या आप जानते हैं समानांतर अनुनाद परिपत का उप्योग रिजेक्टर या फिल्टर परिपत के रूप में किया जा सकता है रेडियो ट्रांस्मेटरों में ऐसे परिपत उप्योग किया जाते है सन 1826 में फ्रांसीसी वग्यानिक फैलिक सावेरी द्वारा ये खोच की गई कि संधा रित्र विद्ध दोलन उत्पन कर सकता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं श्रिणी बद LCR परिपत में प्रतिरोदक पर तादक्षणिक वोल्टता तादक्षणिक धारा के साथ कला में होती है प्रेरक पर तादक्षणिक वोल्टता धारा आई से पाई बटे दो आके होती है संधारित्र पर तादक्षणिक वोल्टता धारा आई से पाई बटे दो पीछे होती है प्रति बाधा तिर्भुज का उप्योग प्रति बाधा की करना करने के लिए किया जा सकता है जब प्रतिरोद प्रेरकत्व तथा संधारिता सभी परिपत में उपस्तित हों अनुनात में वाहे आवधिक बल द्वारा निकाय को दी जाने वाली उर्जा अधिक्तम संभव धर पर होने पर निकाय में विशाल आयाम वाली तूलनकती होती है LCR परिपत में अनुनात में तातिक्षणिक धारा आई तथा वुल्टता वी कला में होते हैं ट्रांसफार्मर ऐसी युक्ति होती है जो एसी वुल्टता वा धारा का आयाम घटाने या बढ़ाने के लिए उप्योग की जाती है ट्रांसफार्मर में कुंडलनों में उत्पन होने वाली उश्मा के कारण उटजाक्षाए होता है मोटे तारों के इस्तिमाल करके इस हानी को कम किया जा सकता है कॉमल लोह क्रोट का उप्योग शेथिल्ले हानी और फ्लक्स शरन को कम करता है